मकर लगन की कुंडली का जो खल नायक है जो निगेटिव प्लेनेट है वो है चंद्रमा वैसे तो सूर्य भी इनके लिए बुरे फल देता है लेकिन चंद्रमा जादा बुरा है जादा निगेटिव है इस कुंडली का जो परफेक्ट खल नायक है वो चंद्रमा है और चंद्रमा की वज़े से इनको पारिवारिक जीवन की संतान पक्ष की और पाचन तंत्र यानि दाइजेशन की समस्या परिशान करती है चंद्रमा चुकी इनको शुब परिड़ाम नहीं देता इसलिए मकर लगनवालों के पारिवारिक जीवन में जंजट बहुत होता है संतान को लेकर भी कष्ट होता है डाइजेशन अकसर गड़बड रहता है और चंद्रमा की वज़े से मकर लगनवालों को तनाव पालने की या बेवज़े सोचने और चिंता करने की आदत पढ़ जाती है कैसे अपने इस खलनायक को शान्त करें अगर मकर लगन है सफेद चंदन का तिलक नियमित रूप से लगाईए सफेद चंदन का तिलक लगाना आपके लिए अच्छा होगा और महीने में एक बार पूर्डिमा आती है उस पूर्डिमा का उपवास रखिये अगर आप ये दो काम करें तो आपका चंद्रमा आपको नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा और आपके जीवन की जो बाधाएं हैं जो उतार चड़ाव हैं उनसे आप बचेंगे इसलिए मकर लगनवाले सफेज चंदन का तिलक लगाएं पूर्डिमा का उपवास रखें उनके लिए बेहतर होगा